क्लाइंट्स ने किससे सिलेक्ट करना चाहिए? contractor को कि डिज़ाइनर को कर रहे तो क्यों?
Give work to interior designers. उसके बाद अगर प्राइस इशू है तो contractor को दो।
contractor आपका वो फोटो के हिसाब से जबकि तीन घर बनाएगा।
कॉन्ट्रैक्टर्स का है ना एक चीज़ बहुत अच्छी होती है कि उनका ना पास्ट एक्सपीरियंस होता है इंटीरियर डिजाइनर्स और आर्किटेक्ट्स के साथ में, उससे उनको नॉलेज बहुत मिल जाता है। बट क्या नहीं मिलता है जो हमेशा मिस आउट हो जाता है कि वो ये नहीं देख सकते हैं पूरा घर साथ में क्यूमुलेटिवली कैसा दिखने वाला है, जो कि इंटीरियर डिजाइनर सोच रहा है।
बट इंटीरियर डिज़ाइनर्स तो काफ़ी महंगे होते हैं, क्या सब लोग अफोर्ड कर सकते हैं?
एक इंटीरियर डिजाइनर का स्पेशल फीस क्या आठ से दस टक्का ही ऊपर होता है। समझ लो आप दस लाख का इंटीरियर contractor से करवा रहे थे, उसके ऊपर आप एक लाख डाल के आपके घर को और ज्यादा यूटिलिटी फ्रेंडली और ज्यादा डिजाइनर बना सकते हो।
डिज़ाइनर के पास, contractor के पास जाए तो Intrior के पास क्यों आना? Intrior क्या ऐसा अलग प्रोवाइड कर रहा है?
I would not ever go for such big brand companies.
I see Intrior as an interior designer and a brand का कॉम्बिनेशन। सो दोनों के बेनिफिट्स आप इमेजिन कर लो। इसलिए हम लोग we have multiple branches across thing. हमारा खुद का मेंटेनेंस का एक पॉलिसी है, आपको मेंटेनेंस के कुछ तरीके बता देते हैं ताकि आप खुद भी मेंटेन कर सको एंड उससे आपका जो इंटीरियर है वो सालों साल चलते रहते
क्या home interior कराने के बाद हम मेंटेनेंस एक्सपेक्ट ही ना करें, ऐसा हो सकता है?
हम तीनों भी Intrior के मेंबर्स हैं।
हैं।
To introduce myself, I am Rajesh Bhosle, Praveen Gaswa and Rinki Chauhan. <laughs> So <laughs> तो Rinki Chauhan is face of interior Intrior.
गुड।
She has lot of conversations with clients and clients के सारे जितने भी प्रॉब्लम्स हैं वो लेके आई है ताकि हम सॉल्व कर सकें सारे प्रॉब्लम्स सारे भी क्लाइंट्स के जो इंटीरियर करना चाहते हैं हमारी तरफ से। स्टार्ट करते हैं।
हाँ, मतलब जेनरिकली क्वेश्चंस है क्लाइंट्स मुझे पूछते हैं, लाइक सबसे पहला क्वेश्चन तो यूजुअली ऐसे होता है कि क्लाइंट्स ने क्या सिलेक्ट करना चाहिए, किससे सिलेक्ट करना चाहिए, contractor को कर रहे तो क्यों, डिज़ाइनर को कर रहे तो क्यों?
हाँ।
And if you know markets में बहुत सारी कंपनीज भी है जो अलग अलग उनके सर्विसेज प्रोवाइड करती है, तो कैसे फिगर आउट करे कोई भी एक लेमैन?
सो, um, <clears throat> क्योंकि सी, um, जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं अपन टाइम वाइज तो कंपटीशन <laughs> होना ही है एंड सर्विस प्रोवाइडर्स इंक्रीज होते ही रहना है।
हम्म
सो, आज की डेट में बहुत ज़्यादा ऑप्शंस है अपने पास। पहले uh, कम ऑप्शन होते थे तो इंटीरियर डिज़ाइनर्स भी पहले कम ही थे। सो इट वॉज ईजी कि uh, जो या तो कारपेंटर है या contractor है उससे काम करवाना है। इंटीरियर डिज़ाइनर्स पास्ट टेन ईयर्स से और उसके पिछले डिकेड से बढ़ते आए हैं काफ़ी स्पीड से, बिकॉज पीपल हैव रियलाइज्ड एक बेसिक चीज़, क्योंकि एक्सपोजर सिर्फ इसमें नहीं बढ़ा है, एक्सपोजर इंटरनेट के आने की वजह से क्लाइंट्स के टेस्ट में और उनके नॉलेज में उन कितना ज़्यादा इंटीरियर्स देखते हैं वो आजकल पिंटरेस्ट पे, गूगल पे। सो दे है दे नो कि बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं इस मार्केट में। सो नाउ इफ़ आपके पास रेफरेंसेस हैं बहुत ज़्यादा दिमाग में कि मुझे ऐसा घर बनाना है,
हम्म हम्म
Choosing a contractor in simple terms will lead to वो सेम बना सकता है जो आप चाहते हो, लेकिन वो समझ नहीं सकता है जो आप नहीं चाहते हो।
Okay.
पहले बात तो ये, a interior designer knows by knowing you that what you need directly and indirectly also.
Understood. Need.
मतलब वो स्टडी करता है आपका बिहेवियर, आपका पैटर्न, और फिर आपको सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है।
Hmm, hmm, hmm.
Yes, he can charge a little more, but that is that service they are providing, right?
Okay, okay.
What about the company, she asked?
हाँ.
Companies, so, uh,
Like there are very like grand companies जो सारी सर्विसेज प्रोवाइड
yes, so
Uh, you can take name ना, Livspace, Homelane, you have many companies.
करती
yes, this वो बोथ ये पैन इंडिया कंपनीज है।
हाँ,
बाकी और भी कंपनीज है
हम्म, हम्म,
बोनिटो, हाँ, हाँ, हाँ।
जो, uh, कुछ शहरों में हैं। Um, सो कंपनीज जो होती हैं they have two good things which I like. Uh, पहला तो एक ब्रांड वैल्यू प्रोवाइड करती हैं, और पैन इंडिया होने की वजह से या ज़्यादा जोग्राफिकल लोकेशन होने की वजह से you develop trust very fast कि मुझे मालूम है ये कंपनी ऐसे बंद तो रातों रात तो हो नहीं सकती, कोई भाग नहीं जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। Understood. हम्म, हम्म।
सो एक वो ट्रस्ट होता है। और दूसरा उनके पास कंट्रोल होता है प्रोडक्शन का, अ, तो क्वालिटी जो भी वो बन दे रहे हैं आपको वो, अ, इंजीनियर्ड है, मतलब सब चीज़ें मशीन पे बन के आ रही है, मॉड्यूलर होता है।
हम्म, हम्म। ओके।
आपके घर पे कारपेंट्री काम ज़्यादा नहीं होता है, सो वो मॉड्यूलर ही काम होके आता है, विच इज़ डिबेटेबल।
हम्म, हम्म, हम्म।
किसी को अच्छा लगता है, किसी को नहीं भी अच्छा लगता है, किसी किसी को लगता है मेरे यहाँ पे फिलर्स क्यों डाल रहे हो आप, या फिर वो अलग टॉपिक हो सकता है, बट वो एक फ़ायदा है। और तीसरा फ़ायदा ये कि वारंटीज़ प्रोवाइड करती हैं वो आप interiors पे, क्योंकि सब चीज़ों पे कंट्रोल उनका है मैन्युफैक्चरिंग पे, so they know what can go wrong, what can not.
हम्म, हम्म।
Warranty भी डिबेटेबल चीज़ है, क्योंकि कितनी वारंटी किस चीज़ पे है वो सब एक अलग चीज़ है, क्योंकि इंटीरियर वैसे एक कॉम्प्लिकेटेड फील्ड है, so that can be good things.
Okay, for me, if I answer same question, I would say first, uh, I would not ever go for such big brand companies. For me, though, huh?
Okay.
Uh, I'll tell you the reason. Uh, second contractor and third interior designer. I would always say give work to interior designers.
Okay.
Huh? First. Uh, उसके बाद अगर नहीं पट रहा है, प्राइस इशू है, तो contractor को दो, फिर नहीं है तो कंपनीज के दो, क्योंकि कंपनीज को अगर आपको अंदर से जानना है ना तो उनके एक्चुअल रिव्यूज़ देखो, वो मत देखो जो एक्सपीरियंस सेंटर में आते हैं, क्योंकि जनरली जितने भी कंपनीज हमने नेम किए हैं वो सारे एक्सपीरियंस सेंटर के रिव्यूज़ हैं या पेड क्लाइंट्स के रिव्यूज़ हैं, पेड मॉडल्स के रिव्यूज़ हैं या फ्री कंसल्टेशन के रिव्यूज़ हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। डाले, हाँ। हम्म, हम्म।
जैसे किसी एक टीवी स्टार को लेंगे या किसी एक फिल्म स्टार या सिंगर को लेंगे, उनका घर इंटीरियर करेंगे, for them it is eight to ten lakhs का काम, and that is paid, free किया हुआ काम है, उस पर उसको बोलना ही है बहुत बढ़िया किया है आपने, तो that is all, everything is paid reviews.
अंडरस्टूड। हम्म, हम्म। सही है।
Similarly you go to their actual page and see their true reviews.
हम्म, हम्म।
दो दो तीन तीन पेज के रिव्यूज़ होते हैं जिसमें उनकी बुराइयां लिखी होती हैं। मेरा तो ये मानना है कि कंपनी बना के, जैसे आप जोमेटो या स्विगी या अमेजोन बनाया, उस तरीके से you can not ever work with interiors, because interiors is an cumulative project जिसमें आप डिज़ाइन, आप डिज़ाइन को एग्रीगेशन या कमोडिटी कैसे कर सकते हो, फर्स्ट चीज़।
Okay. हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हाँ, second, it is not a single product, unlike fashion, जैसे कार या आपके कपड़े हैं, कपड़ों में आप चलो किसी डिज़ाइनर का कॉपी करके थोड़ा सा वो आपके पैटर्न है कोई आपके ड्रेस पे, उसको फुल का पैटर्न को थोड़ा बड़ा कर दिया, कहीं एक रिबन ज़्यादा डाल दिया, and you can do mass production.
कपड़े। हम्म। but थोड़ा ज़्यादा भी डिज़ाइन को छेड़ा तो हिल जाता है वो, तो डिज़ाइन इंटीरियर्स में तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा वो चीज़ का।
या बराबर है, बराबर है, लेकिन इसमें भी सिंगल प्रोडक्ट है रिंकी, यू अंडरस्टैंड.
हाँ। यस।
Interior में सिंगल प्रोडक्ट नहीं है, फॉल सीलिंग अलग है।
नहीं है।
और दूसरा बात, इसका कंट्रोल मेरे पास क्यों है रिंकी, ये मेरे मशीन में बनने वाला है और मैं उसका कटिंग पैटर्न, इंटीरियर का आपके पास आप कितना भी सोचे कंट्रोल नहीं है, क्योंकि एंड में काम तो शरीफ और बशीर ही करने वाला है जो पीओपी का करने वाला है।
हम्म हम्म हम्म। पीओ
आप वो चड्डी बनियान में जाके रेती सीमेंट का काम मशीन कर ही नहीं रहा है, कर ही नहीं सकता।
नहीं सकता।
थापी वो टाइल चढ़ाएगा कौन और वो लगाएगा कौन, वो मिक्स माल कौन करने वाला है, क्या आपका मशीन आने वाला है, या कोई एक डिज़ाइनर प्रोडक्ट जो थोड़ा सा अलग आपको पसंद आया उसे रंदा मारेगा कौन।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वो तो आप हर चीज़ आप मॉड्यूलर करने जाओगे।
सही है।
दूसरा बात, आपके मॉड्यूलर करने का मतलब, जो फैक्ट्रीज रहती है मॉड्यूलर, उसका मतलब है mass production of single design.
हम्म हम्म। Okay.
When you have different designs for mass production, वो काम करने के लिए जो लेबर है, he has to be मिस्त्री, ही can not be cutting machine पे सिर्फ कट कर रहे हैं, एज बेंडिंग पे एज बेंडिंग कर रहे हैं, वैसे वाला काम नहीं हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
सो, वहाँ पे भी स्पेसिफिकेशन और बहुत ही स्किल्ड आदमी लगेगा। तो ये सब ये लोग प्रोवाइड नहीं कर पाएँगे।
ओके।
Generally I don't think that is a option. Moreover they are all aggregators only, मतलब फॉल सीलिंग ये कंपनी करेगी, दूसरा ये कंपनी करेगा, स्लाइडिंग डोर मिला के देगा, डिजाइनर्स भी एग्रीगेट करते हैं लोग।
हम्म हम्म। मतलब वो सारी चीज़ों को मिला के एक कंपनी फॉर्म कर रहे हैं। ओके।
तो ये सब एग्रीगेशन मॉडल है। जैसे जोमेटो खुद का बनाता थोड़ी ना, ला के दे रहा है, फिर भी वो एक सर्विस है, इसके लिए वो चार्ज कर रहा है प्रीमियम।
लेके देता है। हम्म हम्म।
इनिशियली फ्री किया था, तो अभी ये लॉस मेकिंग कर ही नहीं सकते और ये करना बहुत मुश्किल है एक दूसरे को जिस तरीके से ये पैटर्न में लेके आते हैं।
हाँ हाँ।
Client will be always dissatisfied, I don't feel he can be satisfied like.
okay. Okay. So basically ऐसा करना मतलब सही होगा क्या, एक डिज़ाइनर को लेके contractor को लेके दोनों से काम करवाना है, या फिर like what should be the pattern?
See there are again two models in this.
हाँ।
एक होता है टर्नकी interior designer, जिसमें वो खुद डिज़ाइन करता है और खुद ही कॉन्ट्रैक्ट लेता है, फेयर इनफ, बिकॉज वो interior designer है, वो अपनी प्रेस्टीज रखने के लिए, साख रखने के लिए मार्केट में वो आ, काम खराब काम कर ही नहीं सकता और वो हर काम अच्छा ही चाहेगा ताकि आपका रेफरल मिले।
ओके। हाँ। हाँ हाँ। नहीं सकता। ओके। हम्म हम्म हम्म।
वो he is not dependent on say funding for his progress as unlike these companies are.
हम्म true.
So दूसरा पॉइंट ऐसा है कि आपका सवाल बेसिक कि इसमें क्या था?
मतलब ऐसा था कि डिज़ाइनर ले लेते, हायर करते और contractor.
हाँ बराबर है। तो इसमें कई डिज़ाइनर्स ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ डिज़ाइन करते हैं और वो कॉन्ट्रैक्ट्स को फ्लोट करते हैं जो उनके पहचान के मिस्त्री हैं, जिन्होंने उनके साथ पहले हैंड्स ऑन काम किया हुआ है, बहुत साल से पहचान में है।
यस। हम्म हम्म। काम किया है।
जैसे कि वो मिस्त्री को सीधे नाम से बुलाते हैं, अरे विजय कहाँ है तू, ये एक एस्टिमेट दे दे, एक बंगला है अपना पाली हिल में, उसके लिए आपको एस्टिमेट देना।
हम्म हम्म।
तो उस हिसाब से वो अपने पहचान वालों को देते हैं और उनके काम को वो पहचानते हैं और वो आदमी भी उस आर्किटेक्ट को पहचानता है।
ओके।
अगर वो बोलेगा मुझे एज बेंडिंग में कातरा मार के दे, तो वो समझ जाता है कि वो कातरा कहाँ मारना है, वो आर्किटेक्ट का टच क्या है। सो इस हिसाब से मेरे ख्याल से दोनों भी मॉडल चल जाते।
बट इसी इसी से रिलेटेड एक पैटर्न होता है, इफ़ यू सी, किसी किसी को लगता है कि रील है, इंस्टाग्राम है, पिंटरेस्ट है, वाई नॉट मैं ही दो दिन निकालूँ, शॉर्टलिस्ट कर लूँ, मैं मेरे अंदर का डिज़ाइनर को जागा करूँ और contractor को दे दूँ।
सी इसमें
क्योंकि जो जस्ट टू ऐड, जो डिज़ाइनर भी तो विजय को ही बुला रहा है, तो मैं खुद ही मेरा फोटो निकाल के विजय को कॉल कर सकती हूँ।
सो विजय क्या करता है इस केस में, ही इज़ रियली
विजय हमारे पहचान के कारपेंटर है जो अच्छा काम करते हैं, उनको पता नहीं होगा।
उसका फोटो भी लगा देंगे <laughs> नहीं ठीक है, बट जब विजय हमारे साथ काम करता है, he is a different person, but when he is working for you directly या client directly, what he does, he is very skillful in replicating designs.
<laughs> हाँ। yes. hmm hmm hmm.
यानी कि आप उसको जो बोलोगे वो बना सकता है, यानी अरे एग्जैक्ट बना देगा।
अंडरस्टूड।
मतलब अगर वो मटेरियल अवेलेबल है इंडिया में एंड लोकली वो सोर्स कर सकते हैं तो वो बना सकता है।
हम्म हम्म।
द प्रॉब्लम इज़ कि वो रेप्लिकेट ही करता है, he can not think on his own कि इसके बाजू में क्या है, वो इसके साथ कैसे मैच करेगा, उस रूम में और क्या क्या चीज़ें हैं, सीलिंग कितना है, लाइट कितना आ रहा है, नेचुरल लाइट, एंट्रेंस कहाँ है, सर्कुलेशन स्पेस क्या है।
okay. हम्म हम्म।
There are many many things that a interior designer don't say, but he is thinking inside his mind.
Okay.
So Vijay can replicate but he can not think for you वो चीज़ें जो आप भी देख नहीं पा रहे हो।
ओके।
Moreover I just add to this, Vijay अच्छा आदमी होगा बट वो कमीना भी है, क्योंकि उसे मालूम है कि से he is working with us Intrior, Intrior उसे रेगुलरली काम दे रहा है, so is aware about that.
हाँ। हाँ।
जब उसे मालूम है कि रिंकी अपना घर अलग से दे रही है, रिंकी ज़िंदगी में अपना दूसरा घर बनाएगी कब, क्या पता बनाएगी कि नहीं बनाएगी, <laughs> तो एक ही बार में रिंकी को काटो, ही नोज।
वेरी फैक्ट।
मतलब इट इज एज सिंपल, मैं इट इज <laughs> मेरा ऐसा मतलब है कि they are not worried about their reputation, you are, he is not कि मेरे को मेरा ये साख लेना है कि मुझे दिखाना है।
दर्द हुआ। <laughs> understood.
For him he has to only maintain relation with one और टू आर्किटेक्ट्स और इंटीरियर डिजाइनर्स। आफ्टर दैट जो इंडिविजुअल क्लाइंट्स आते हैं, he will do a good work, fair enough, nice work, but he will charge you.
इस हाँ।
So it doesn't mean कि uh, सारे ही कॉन्ट्रैक्टर्स या
हाँ हाँ। वैसे होते हैं।
बराबर है।
आपका experience with the big companies is also bad.
हम्म।
It is like कि अच्छा होने के लिए then you your expectation should also be compromised slight, मतलब वो होंगी तो उससे दुख मत आप ये करना।
यस। होना चाहिए।
यस यस।
अंडरस्टूड। और एक एक है, आई फील कि contractor के पास जाते हैं या फिर पिंटरेस्ट लेके जाते हैं, तो बहुत बार मैंने भी देखा है प्रोजेक्ट्स में, और मैं क्लाइंट को, जब क्लाइंट मुझे कुछ ऐसा मुझे दिखता है क्लाइंट का फेस रीड करके कि उसने शायद contractor से पहले बात की है, तो मेरा फर्स्ट उसको रिप्लाई ये होता है कि contractor आपका वो फोटो के हिसाब से जब घर बनाएगा तो आपके तीन घर बनाएगा, <laughs> लिविंग रूम किसी और का दिखेगा, किचन किसी और का दिखेगा, बेडरूम, क्योंकि आपने जो फोटोज दिए वैसे ही बनाएगा, एक पूरा घर थीम, डिज़ाइन थीम में नहीं बना पाएगा।
सो कॉन्ट्रैक्टर्स का है ना एक चीज़ uh, uh, बहुत अच्छी होती है कि उनका ना पास्ट एक्सपीरियंस होता है इंटीरियर डिज़ाइनर्स और आर्किटेक्ट्स के साथ में।
हम्म।
सो, उससे उनको नॉलेज बहुत मिल जाता है। बट क्या नहीं मिलता है जो हमेशा मिस आउट हो जाता है वो ये है कि वो ये नहीं देख सकते हैं कि पूरा घर साथ में क्यूमुलेटिवली कैसा दिखने वाला है, जो कि इंटीरियर डिज़ाइनर सोच रहा है।
ओके। हम्म हम्म। दिखने वाला।
But he has got that skill कि मैंने ये सेफ्टी डोर पीयू में एक जगह बनाया था, उसमें ग्लास डाला था सेफ्टी जाली की जगह पे, एंड वो इतना अच्छा दिख रहा था कि ये सेम चीज़ देखो मैंने बनाई थी मैडम, ये आपके यहाँ बना देता हूँ, बहुत अच्छी लगेगी। जबकि डोर अच्छा लगेगा बट पूरे घर में वो डोर ही यूनिक लग रहा है बहुत, एंड अंदर वाला घर जो है वो अलग ही दिख रहा है।
ओके।
सो, ऐसे होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
हम्म।
नहीं, इसमें एक और पॉइंट मैं ऐड करता हूँ। वो contractor से मिस्त्री था उस डोर को बनाने वाला, तो कारपेंट्री काम तो उसके हाथ में है, पीयू का काम उसके हाथ का नहीं था, because he has no knowledge of PU, unlike interior designers जिसे मालूम है कि पीयू कैसे करवाएँ।
हम्म। नहीं है। करवाए।
अभी अगर उसी बंदे ने पीयू नहीं किया है जो पहले वाला था, तो शायद वो पीयू ख़राब हो जाए और पील ऑफ हो जाए, बराबर है।
सही है। हाँ।
दूसरा बात, वहाँ अगर आपको इलेक्ट्रिकल कनेक्शन चाहिए लाइट का, और वो रखना भूल गया क्योंकि उसने तो सिर्फ दरवाज़ा बनाने पे ध्यान दिया, उसने इलेक्ट्रिफिकेशन का ध्यान नहीं दिया, बेल या साइनेज में भी आजकल लाइट आता है, उस, वो उसका अवेयर ही नहीं है, तो फिर तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना।
देखा था।
तो इस तरीके से आई एम सेइंग कि आप जब लाखों खर्चा कर रहे हो तो I feel you should go to an interior designer rather than going to interior.
हम्म हम्म।
ठीक है, मैं ये समझ सकता हूँ अगर आप एक स्टडी टेबल या एक वार्डरोब बना रहे हो जिसमें जैसे प्रवीण ने बोला एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखो, एक वार्डरोब बनाना ठीक है, मतलब एक खाट और एक कबाड़ बनाना है तो जा सकते हो, इंटीरियर करना है तो डिज़ाइनर के पास ही जाओ।
समझा। हम्म हम्म। ओके। खर्चे की बात से याद आया, जब भी आते हैं कोई भी क्लाइंट या फिर ये मतलब बात करने के लिए, एक चीज़ होती है जो कि मतलब हम चाह के भी उसको टाल नहीं सकते, वो होता है एस्टिमेट, कोटेशन। एक contractor के कोटेशन में, कंपनी के कोटेशन में और एक डिज़ाइनर के कोटेशन में मोटा मोटा पकड़ा जाए तो भी पाँच से दस टके का डिफरेंस होता है। लाइक दस लाख पे दस टका is quite a good amount.
किया
Correct.
So how can we understand that कि कॉस्टिंग वाइज कहाँ पे जाए, कौन सच बोल रहा है, कौन सच्चा काम करके भी देगा ऐसे।
सी सच, एकदम ही सच बात बोल देता हूँ पहले ही डायलॉग में, you can not compare to people in this field.
हाँ। Okay.
पहली बात तो वेरी वेरी ब्लंट।
बट पैसे देते वक्त नहीं होता है ना, सोच नहीं पाते हैं हम वो चीज़।
सी व्हेन It is, uh, phone का एग्जांपल ले लेते हैं।
Okay.
Samsung S twenty four ultra एक दुकान पे कितने में मिल रहा है, दूसरे दुकान पे कितने में मिल रहा है, यू कैन इजीली जज।
हम्म, हम्म।
वहाँ मुझे हज़ार रुपये में कम में मिल रहा है या उसके ऊपर मुझे घड़ी फ्री मिल रही है।
ट्रू।
ये बहुत ही ईजी कंपेरिजन है।
यस।
ओपन बॉक्स है क्या नया पेटी पैक पीस मिल रहा है, इतनी चीज़ें दिखनी है आपको। इंटीरियर में there are thousands of things that are different and it is going to be made, it is not made already. मतलब you are trusting the person who is doing your interiors, जो कि चीज़ अभी तक है ही नहीं। हो सकता है आप क्या ज़्यादा से जज करोगे उसका, मुझे और कोई साइड दिखा दो तुम्हारा, उससे मैं देख के ये जज कर लूँगा। यू डोंट नो उसमें उसने क्या काम किया क्या नहीं किया, पहली बात तो।
कई बार दूसरी की भी साइड दिखाते हैं, बहुतों बार दूसरे की साइड दिखाते हैं, मतलब इट इज नॉट।
<laughs> सो, सो प्रॉब्लम क्या है, either you have a really good trustful person with you
जिसका काम होते हुए सामने से देखा हो हमने।
और जो आपके बारे में सोचने वाला हो। समझ लो एक contractor को ही आप काम देना चाह रहे हो एंड उसने आपका बहुत काम कर चुका है पहले या बहुत पहचान का है, आपको मालूम कि ये, अ, गलत काम नहीं करेगा मेरे साथ, तो ठीक है।
हाँ। हम्म, हम्म। नहीं करेगा।
इंटीरियर डिज़ाइनर्स में अभी एक और प्रॉब्लम है। चलो contractor का और जो पैसे की बात जो आप कर रहे हो, contractor का और interior designer के बीच में लॉजिकल डिफरेंस होता है कि एक का आठ लाख है, दूसरे का नौ लाख है, या आठ या दस भी है, तो भी दस देख के मुझे मालूम है कि interior designer कुछ तो मेरे को वैल्यू देने वाला है।
हम्म, हम्म।
So it is an easy decision for me. हाँ मेरे पास दो लाख नहीं है तो बात अलग है कि मैं फिर मैं को contractor के पास ही जाना है, बट मेरे पास दस लाख का सेटिंग में कर सकता हूँ क्योंकि once in a while investment है, तो मैं interior designer के पास जाऊँगा।
हाँ। जाना ही पड़ेगा।
Now the problem is not that, problem is that जब दो interior designer का कोटेशन में दस, दस, दस टक्के का पैसे का फ़र्क है।
हम्म, हम्म। डिफरेंस होगा।
समझ लो एक interior designer ने दस लाख दिया है, दूसरे ने ग्यारह दिया है, या तीसरे ने दिया चौदह भी दिया, पंद्रह भी दिया है।
ओके। हम्म, हम्म।
Now in this case how do you जज कि किसके पास जाना है, क्योंकि it is not like government contract कि जो एल वन है उसको दे दो आप, है ना।
ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
आपको ये भी देखना है कि there are many things now, आपका वाइब किसके साथ मैच हो रहा है, who is more feeling like trustful, किसके साथ, अ, अ, ज़्यादा फीलिंग आ रहा है, किसके पास ज़्यादा वैरायटी है। और सिर्फ काम देख के यू कैन नॉट जज दिस काइंड ऑफ ये, आपको थोड़ा बहुत तो इंस्टिंक्ट्स पे आपको फोकस करना पड़ेगा। एंड देन अगर आपको इंस्टिंक्ट मैच हो रहा है देन आप फिर प्राइस पॉइंट को इतना मत जज कीजिए। हो सकता है पंद्रह लाख वाला जो आपको दे रहा हो वो जेन्युइनली अच्छा हो, और कभी कभार ना specifications can not speak about what they are actually going to provide you. समझ लो उसने लिखा है मैं आपको वाटर मरीन प्लाई देता हूँ, किसी दस लाख वाले ने बोला होगा मैं मरीन प्लाई दे रहा हूँ, और पंद्रह लाख वाले ने बोला मरीन प्लाई दे रहा हूँ, तो हम लोग क्या मरीन मरीन प्लाई जोड़ते हैं ना कि यार तो फिर मैं इधर ही जाता हूँ ना मरीन प्लाई लेने।
हाँ।
But it is not that, but it, but it is not that.
बट यूजुअली ऐसे ही होता है, यही होता है।
See क्या बनने वाला है वो चीज़ डिफरेंट होने वाली है ऑल टुगेदर, यानी कि
यू आर सेइंग, हाँ। ओके। मरीन प्लाई ही लेके जो भी बनने वाला है, और एक एक हैसल फ्री भी हो सकता है। दस लाख वाला
नहीं,
there can be many
शायद।
मरीन प्लाई के रेट्स कितने अलग-अलग होते हैं।
many things.
अच्छा।
आपको मरीन प्लाई 65 में मिलेगा, कहीं 110 में मिलेगा, कहीं 150 में भी मिलता है।
तो क्वालिटी वाइज।
और सेंचुरी का वगैरह लेना जाए तो एक सौ पच्चीस, एक सौ तीस, एक सौ पचास भी रेट्स है।
हाँ हाँ, तो quality differs everywhere and as, uh, Praveen rightly now, uh, mentioned कि दो, देखो मैं तो बोलता हूँ contractor can not match with interior designer first of all.
अच्छा। okay.
सेकेंडली, contractor का मैं एथिक्स से वापस आता हूँ, क्योंकि वो बाद में इंटीरियर बढ़ेगा नहीं, ये गारंटी ले लो। किसी भी ग्राहक के लिए सबसे बेस्ट तरीका ये है, व्हाट आई फील इज, पहले तो तीनों का आप, अ, कंपनी से ले लो, आपको कंपनी पट रही है उनके रिव्यूज़ देखो, नहीं पट रही है निकाल दो, इंटीरियर डिज़ाइनर्स ले लो, कॉन्ट्रैक्टर्स ले लो, सबके एस्टिमेट का एक्सेल बना लो, जो भी एस्टिमेट है उनके सामने आइटम्स लिख दो। कहीं पे भी वेरिएबल अमाउंट है तो उस वेरिएबल अमाउंट में क्या वेरिएबल है मालूम करो और उसकी कॉस्टिंग मालूम करने की कोशिश करो। For example I will just tell you कि अपने पूरे काम में false ceiling, uh, electrification, carpentry, civil work और पेंटिंग आता है, वॉलपेपर, आर्टिफैक्ट्स और फिर सॉफ्ट फर्निशिंग आता है।
हम्म।
इन सब में हो सकता है जो प्रवीण बोल रहा था, दो इंटीरियर डिज़ाइनर्स है, एक ने दस लाख दिया हो, एक ने बारह लाख दिया हो। जिसने दस लाख दिया है उसने इलेक्ट्रिफिकेशन में ये लिखा हो कि thirty thousand lump sum electrification material provided by client, and दूसरे बारह लाख वाले ने शायद मटेरियल भी पकड़ा हो।
okay.
सो यू कैन नॉट जज बाय बारह लाख, चौदह लाख और दस लाख। So you will have to go in detail of specifications there also.
हम्म, हम्म, हम्म। Okay.
पर इसमें ना एक बहुत बड़ा हिच है, डिटेल में आप कितना भी जाओ, जैसे आई रिमेंबर वन क्लाइंट जो एप्पल टू एप्पल कंपेयर कर रहा था एक जन से, जिससे दो लाख का वेरिएशन आ रहा था अपना एस्टिमेट और उसका एस्टिमेट में।
डिफरेंस आ रहा था।
नाउ प्रॉब्लम ये है, मैं मेरा मटेरियल जानता हूँ कि मैं क्या देने वाला हूँ, but I I am absolutely not aware कि दूसरा वाला आदमी क्या दे रहा है।
हम्म। क्या दे रहा?
हो सकता है वो सरेआम झूठ बोल रहा हो कि मैं ये देने वाला हूँ और नहीं दे, उसका गारंटी मैं भी नहीं ले सकता ना वो ले सकता है, कोई भी नहीं ले सकता। But I am truthful to my things, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा ये नहीं किया कि नहीं सी आप ऐसा कंपेयर कर रहे हो तो maybe you, you will not, uh, derive a right decision.
हम्म।
But the problem with specifications comparison is कि दोनों ने बोला है कि मैं जीएम के स्विचेस यूज़ करूँगा, या किसी ने बोला मैं फिलिप्स के लाइट्स यूज़ करूँगा, या लिग्रैंड के स्विचेस यूज़ करूँगा।
ओके।
बट लिग्रैंड में, हेटिच में, हर एक ब्रांड ऑफ इंटीरियर्स में वैरायटी इतनी है। जैसे हेटिच के हिंजेस चालू बहुत कम से होते हैं, एमएस के क्वालिटी से, कम वेट कैपेसिटी से चालू होते हैं without soft close, and it goes to stainless steel high capacity, and उसमें सॉफ्ट क्लोज भी होगा।
हम्म। ओके।
सो हेटिच बोलने से ही ये भी हेटिच दे रहा है, ये भी हेटिच दे रहा है, कंपैरिजन इज नॉट कंप्लीटेड येट।
नहीं होगा।
मतलब स्पेस, हाँ नहीं, क्लाइंट को एफर्ट ले भी नहीं सकता।
तो वहाँ पे अर्ली एफर्ट्स लेने पड़ेंगे क्लाइंट को।
जैसे उन्होंने बताया ना, अभी लिग्रैंड का ही स्विच अगर वो पच्चीस रुपये से चालू होके दो सौ पचास रुपये का है, उसमें कई रेंजेस है।
हम्म, हम्म।
वो इंटीरियर डिज़ाइनर को नहीं मालूम है तो क्लाइंट को कैसे मालूम पड़ेगा? It's very difficult, that is very true.
Okay.
But there is one logic which client can do is, अगर आपको हर जगह पे जो स्क्वायर फुट रेट है आपका, वो आपको डिराइव करना पड़ेगा। कई कंपनीज देते नहीं है, कई देते हैं, कई बताते नहीं, लेकिन वार्डरोब का एरिया तो आपको मालूम है, उससे स्क्वायर फीट रेट आप वार्डरोब का निकाल सकते हैं। वो अगर एस्टीमेट में जो मार्केट में चल रहा है उससे कम है तो फिर तो आप मत ही जाओ उसके पास, भले वो contractor हो interior designer हो।
हम्म हम्म हम्म। अंडरस्टूड। बट कॉन्ट्रैक्टर्स लोग का इतना कम कैसे आता है एस्टिमेट? वो लोग पैसे नहीं कमाते हैं क्या, ऐसे कुछ है क्या?
नहीं, for that reason I would say wardrobe में अगर आप कॉन्ट्रैक्टर्स का आप ढंग से देखोगे तो लिखते हैं कि सनमाइका से हज़ार रुपये वाला या बारह सौ रुपये वाला, बारह सौ रुपये में आज सनमाइका मिलता ही नहीं, ऊपर का क्लाइंट देगा तो बारह सौ मतलब पॉइंट एट का लैमिनेट मिलता है, या एकदम ही जो लैमिनेट कोई लेगा नहीं वैसा लैमिनेट मिलता है।
हम्म हम्म। ओके।
तो फिर ऊपर का अगर दो ढाई हज़ार का आपने लिया तो पंद्रह सौ आपको देना है और उसने लिखा हुआ है, तब आप देख नहीं रहे, तब आप कंपेयर उतना ही कर रहे हो वो चीज़।
अच्छा।
उसी तरह हैंडल नहीं लेता, उसी तरह वो अलग हैंडल आपके पसंद का।
हिडन कॉस्ट बहुत सारे होते हैं बेसिकली, ऐसे बोलना है।
हाँ बेसिकली वही पॉइंट।
ये तो सिर्फ हिडन की बात तो एक पॉइंट है which is very very true in every case, लेकिन कुछ चीज़ें तो आपको कभी भी नहीं दिखती, जैसे लेबर वो कौन सा ग्रेड का है उसके पास, और जो काम करने वाला है एक्चुअली आपका, उसको तो आपने कभी देखा ही नहीं है ज़िंदगी में।
हाँ। ओके। हम्म हम्म हम्म। अंडरस्टूड।
सो वो सस्ता लेबर लगा रहा है जो अच्छा फिनिशिंग नहीं दे रहा है, तो अ, मेरे स्क्वायर फीट में सौ रुपये कम लेके मैं क्या करूँ उसका? मैं अगर बारह सौ पचास दे रहा हूँ तो तेरह सौ पचास या चौदह सौ पचास क्यों नहीं दूँ दो सौ रुपये एक्स्ट्रा डाल के मेरा काम अच्छा होने के लिए, क्योंकि काम तो मैं पाँच या दस साल के लिए कर रहा हूँ ना।
सही है।
और बेसिकली वारंटी तो वो दे नहीं पाएगा कोई भी contractor, मैंने तो नहीं देखा, बहुत हार्डली एक हाँ हाँ
तो interior designers दे दे सक दे पाते हैं क्या वो?
वारंटी का क्या है कि मेजरली ब्रांड्स देते हैं, या फिर थोड़ा सा ग्रोन अप interior designer जो थोड़ा स्केल कर रहे हैं वो दे सकते हैं या क्लेम कर सकते हैं।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन जो एकदम ही लोकल डिज़ाइनर्स हैं वो ज़बान पे ज़्यादा बात करते हैं, अरे मैं हूँ यहीं पे, आप कभी भी कॉल करो मैं आ जाऊँगा।
ओके।
वैसे लैंग्वेज होता है, जैसे contractor का लैंग्वेज होता है
हाँ हाँ।
contractor भी वही बोलता है, हाँ।
वैसे ही लैंग्वेज होता है उनका।
हाँ।
सो वारंटी इज लाइक वो ज़बान की बात है, ट्रस्ट फैक्टर। अगर आपने ज़्यादा चिढ़ के बात कर दिया तो गया वारंटी। <laughs>
लेकिन contractor का तो थोड़ा हाँ बराबर है, लेकिन as Praveen said rightly, it is unlike mobile ना रिप्लेसमेंट मिलेगा, it is warranty on wear of tear of that item जो लगा है, और वो भी उस से हिंजेस है, से हाफले के हिंजेस है।
बट कंपनीज देती है ना वारंटी। हाँ हाँ। ओके।
हाफले अगर एट्टी थाउजेंड साइकिल्स का वारंटी देता है या seven years which is maximum minimum, तो दैट वुड बी।
हम्म हम्म हम्म।
आप अगर जगुआर का टैप लगाओ तो जगुआर के टैप में भी अगर वो water is hard water, he would say कि first time I would clear this filter या you need to change this filter तो दिस, तो इसका कॉस्ट हंड्रेड एंड एट्टी रुपीज़ है which you need to pay me, then only I can change. Warranty was for soft water. So you need to understand everything about that warranty, which is also difficult for client, being client.
Understood. हम्म हम्म।
और वारंटी interiors में इट इज़, uh, मैंने कहा ना कि interior is unorganised field, इसको आप ऑर्गेनाइज तरीके से देखने की कोशिश मत करो एटलीस्ट, क्योंकि वारंटी आप मोबाइल का जैसे इमेजिन करोगे उसको तो वैसा वारंटी नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
एवरी एक एक इंच का वारंटी अलग है, बहुत वेरी करता है, बहुत वेरी करता है।
हो सकता है, वेरी करेगा जिस हिसाब से। ओके। और इसकी, इसकी रिगार्डिंग का क्वेश्चन है, मतलब समझो अभी समझो ये तय हो गया कि एक डिज़ाइनर चाहिए, डिज़ाइनर के साथ जाना है, ठीक है, बट क्लाइंट, अ, फिर डिज़ाइनर के पास जाके डायरेक्टली जाके बस बैठ जाना है कि मेरा घर बना के दे दो, ऐसे कि उनको पता नहीं होता है कि क्या चाहिए, फिर पता होता है तो दे आर वेरी एडामेंट कि यही चाहिए, तो वो चीज़ कैसे सॉल्व करे?
हम्म। आई थिंक, um, इसमें क्या है मालूम है नाउ समझ लो, एक प्रैक्टिकल यूज़ के सिनेरियो लेता हूँ।
हाँ।
मैंने तीन एस्टिमेट्स लिए हैं, तीनों interior designer के लिए हैं।
ओके। हम्म, हम्म।
अभी मुझे डिसाइड ये करना है कि मुझे किस इंटीरियर के पास जाना है। सो, मुझे तीनों का, अ, रेट्स भी फेयरली ओके है मेरे लिए। फॉर एग्जांपल दस, ग्यारह, साढ़े ग्यारह, वट एवर, एक मतलब मेरे लिए one lakh is not important.
ओके।
Now what should I choose? So how a client could choose may be to ask few good questions to them. The good questions can be के, अ, मेरा ये समझ लो आप अपना एक सिचुएशन उनको आप बताओ कि मुझे कैसा कैसा चाहिए, how he और she is responding to that question, वो, अ, कितना, अ, एडमेंट है टूवर्ड्स देयर ओन सेल्फ और वो कितना फ्लेक्सिबल है टूवर्ड्स मॉडिफाइंग यू, या फिर वो दोनों का मिक्सचर है।
hmm. ओके। ओके।
सो, अ, कुछ, अ, उन्होंने जो काम किया है वो तो आप देखते ही हो, क्योंकि it is very very common. Interior में हम लोग पहले देखते हैं काम क्या है, कितने काम किए हैं वो भी आप देख सकते हो।
क्या है? हम्म।
यू कैन ऑल्सो आस्क कि, अ, ये जो कॉस्ट है वो कितना बढ़ सकता है आगे जाके, मेरा ये इतना ही रहेगा या कितना परसेंट से बढ़ेगा, और बढ़ेगा तो क्यों बढ़ सकता है।
ओके।
अगर you ask this questions to everyone, तीनों इंटीरियर डिजाइनर्स से, तो फिर you will get good answers.
हाँ, हाँ। Okay.
जिसका भी आंसर आपको अच्छा लग रहा है then I think you can go with them. Obviously instinct is also one thing, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, but then you can truly decide कि किस इंटीरियर के पास मुझे जाना है।
और एक एक चीज़ होती है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, और आई ट्रस्ट मी ये चीज़ इतनी ज़्यादा फेस करती हूँ मैं। अ, आज समझो आज तारीख है सितंबर ट्वेंटी, मेरा बर्थडे है अक्टूबर थर्टी, नवंबर फिफ्टीन, दो महीना मुझे चाहिए, दो महीने में घर। सामने वाला हाँ बोल दे, जैसे contractor हाँ बोल देता है, इतनी बार देखा है time line, like realistic time line चीज़ है ही नहीं, और उस पर्टिकुलर टाइम पे client is emotionally very attached. एक एग्जाम्पल, रिसेंट एग्जाम्पल है कि, अम, अ, ऐसा होना नहीं चाहिए बट ऐसा हो रहा है कि एक क्लाइंट के घर में एजेड है उनके, अ, जो भी ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स है, तो दे आर लाइक कि नाउ, अ, पर्टिकुलरली ऐसा ऐसा, and this is very genuine condition, now we can't help, but that contractor said कि वो एक या दो महीने में हो जाएगा, तो कैसे कर सकते हैं, मतलब रियलिस्टिक टाइमिंग्स का कैसे समझाए क्लाइंट को कि इतना टाइम तो लगेगा?
सी, टाइम डिराइव करना uh, किसी के लिए भी मुश्किल होता है।
ओके।
जनरली ब्रांड्स, uh, क्योंकि सब चीज़ें सॉर्टेड होती हैं उनकी, उनको मालूम मुझे ये दो ही फिनिशेस देने हैं या फिर यही पांच चीज़ें हैं मेरे पास देने के लिए और फैक्ट्री मेड ही आएगा, uh, तो वो टाइम प्रॉमिस करते हैं आपको, जैसे फोर्टी फाइव डेज़ में दे देंगे, सिक्सटी डेज़ में दे देंगे।
So that is execution timeline. But ये, ये उसमें ही है कि जब तक आपका डिज़ाइन कंप्लीट नहीं हो रहा है, आप ड्राइंग्स अप्रूवल नहीं कर रहे हो,
बट ये ही आई गेस डिजाइनर्स लोगों का है, contractor तो डिज़ाइन वाला चीज़ कुछ बोलता ही नहीं है।
नहीं, यस। सो उसमें कॉन्ट्रैक्टर्स अगर समझ लो आप प्रॉमिस कर रहा है contractor कि मैं कर दूँगा एक महीने में या दो महीने में, सो वो करने का कैपेसिटी रखता है, ऐसा नहीं कि नहीं कर सकता वो, बट प्रॉब्लम क्या है कि वो फास्ट काम करने करता है फिर वो, मतलब वो ये नहीं देखेगा कि क्वालिटी इतना ज़्यादा हैम्पर ना करके मैं फास्ट कैसे कर सकता हूँ, ऐसा नहीं।
हाँ हाँ। ओके। हम्म
फिर उसने वही सुना कि मेरे को फास्ट करना है तो फटाफट लेबर्स लगाओ, अरे जल्दी कर, उसको चिपका दे, ये वाला ग्लू लगा दे, हीटेक्स लगा दे और चिपका दे फटाफट, तो काम जल्दी हो जाएगा, क्योंकि काम जल्दी चाहिए था ना। सो आपका वो एक चीज़ सुनेगा, दो चीज़ें साथ में नहीं सुन सकता हूँ। <laughs> That is the main problem.
Okay.
नहीं, मैं इसमें एक टेक और कहता हूँ कि every time client doesn't have very genuine reason. हाँ, I feel see your grandparents reason must be genuine, but sometimes it's my wife's birthday and I want to cut cake in that new house only. I understand you have all emotional things, but अगर वो तीस दिन बाद आ रहा है काम, अ, जब से आपको पोजीशन मिला है, it is not possible. So you should also understand, I should also understand and acknowledge. आपका घर आपके साथ बीस साल रहने वाला है, वाइफ का बर्थडे हर बीस साल में आने वाला है, और वो आप केक किसी रेस्टोरेंट में भी काट सकते हैं।
हम्म। आने वाला है। <laughs> यस,
हाँ, सी अगर ये कोई ऑस्पिशियस ओकेशन है, but I don't recommend it. जैसे कि uh, मेरा इस तारीख को पूजा होना ही चाहिए, उसके बाद पूजा हो नहीं सकता।
ऐसे होता है मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे।
यस, ऐसा होता ही है। सो, उस केस में डोंट पैनिक ऑन टाइमलाइन। पहले तो सबसे पहला I suggest every client don't negotiate on timeline. हाँ ठीक है, पैसों में तुमने थोड़ा बहुत नेगोशिएट कर लिया, डिज़ाइन में तुमको यही चाहिए, जिद पकड़ के बैठ गए, ठीक है, ये दोनों चीज़ एक बार बेरेबल है एक interior designer के लिए, but don't negotiate on timeline because काम होने के लिए जो समय लगता है नेचुरली वो लगना ही है ना।
हम्म हम्म।
मैं फेविकॉल को जल्दी नहीं सुखा सकता, हाँ मतलब मैं उसको गर्म करके, बहुत लोग हेलोजन लगा के पेंट सुखा देते हैं या कुछ भी कर देते हैं, these are not natural way of doing work.
सही है। हम्म।
So अगर आप काम के टाइमलाइन में मत नेगोशिएट करो, लेकिन समझ लो है कुछ तो पूजा है मेरे घर पे, दिवाली के दिन पितृ या जो भी है वो दशहरे के दिन मेरा पूजा होना है, सो आप पूजा के लिए वो घर मांग लीजिए उनसे, पूजा कर लीजिए।
ट्रू। ओके।
Don't be too much attach to that date कि मुझे पूरा घर खत्म ही चाहिए, मुझे मेहमानों को हाउस वार्मिंग भी रखना है, या फिर हाउस वार्मिंग बुलाऊँगे तो लोग क्या सोचेंगे। सो, मेरा हर क्लाइंट को सजेशन यही रहता है कि don't negotiate on the timeline at least. बाकी किसी चीज़ पे आप कर रहे हो तो it is okay, but this is very crucial.
More over जो मैं बोल रहा था आपको वाइफ का बर्थडे की बात, तो पॉइंट ऐसा है कि केक काटने के लिए हम साइड क्लियर करके दे देंगे आपको दो दिन, आप केक काट लो वहाँ पे, पूजा कर लो, जो पूजा की बात प्रवीण कह रहा था, आप पूजा कर लो क्योंकि वो तिथि थी आपकी।
हम्म। पूजा के बाद।
हर एक के बिलीव के साथ we also coincide, we also client centric, तो वो तो सबका बनता है। आपको केक काटना है उस रात आप केक काट लो, साफ सुफ करके दे देंगे। पूजा के बाद एक पार्टी जो सबको बुलाना है वो इंटीरियर होने के बाद ले लो।
ताकि आप भी कियोस्क में नहीं जाओ, आप भी आपका ब्लड प्रेशर मत बढ़ाओ और काम करवाने दो पूरा।
पर इसमें एक चीज़ मैंने और देखी, क्लाइंट यूज टैक्टिक्स, जो स्मार्ट क्लाइंट्स होते हैं ना, उनको, अ, चाहिए होता है, उनको अर्जेंसी होती नहीं है, बट वो क्रिएट करते हैं ज़बरदस्ती
बराबर है।
हम्म।
कि अरे मेरा ये डेट है, मुझे चाहिए ही चाहिए, दे दो मुझे।
हाँ,
उनके पास और डेट्स होते हैं।
जबकि वैसे नहीं करना चाहिए, उनका ही घर का finishing and work.
See, client doesn't know this कि ऐसा हो सकता है।
ओके।
यानी बेसिकली क्या होता है, he is avoiding his rental and he is जो थोड़ा डिस्कम्फर्ट है, थोड़ा नहीं होता है डिस्कम्फर्ट, आई अंडरस्टैंड, सामान इधर उधर रखा है, बच्चे का स्कूल है, सब कुछ है, but they should also understand कि वो एक ही बार काम हो रहा है for next 15 to 20 years.
क्लाइंट, yes,
So now you will have to actually take that pain थोड़ा सा तो and give that timeline which is very practical. Moreover, interior cannot be micromanaged every day because you have many people working simultaneously, plumber, electrician, ca-, carpenter, फिर cleaner, everyone is, uh, there together. कोई ना कोई बीमार पड़ना ही है, कोई ना कोई काम पे लेट आना ही है, किसी के ना किसी के गांव में जाना ही है किसी ने, तो this is bound to happen. There is bound to happen कि एक आध दो, uh, the end date can be reached, but the बीच का micro management is very difficult. इसलिए एक बीच में एक रील भी बहुत फेमस हुई थी जिसमें एक कारपेंटर बोल रहा था कि वही काम अच्छा होता है जिसमें क्लाइंट साइट पे कभी आता नहीं है। <laughs> और उस पर बहुत कमेंट्स थे, बहुत कमेंट्स थे, कई क्लाइंट्स भी कमेंट कर रहे हैं कि फिर तू तेरे मन से करेगा या मन से, बट द पॉइंट इज वो अपने दिल की भड़ास ये निकाल रहा था कि every day you can not micro manage, that is the point.
अभी ये सारे जो क्वेश्चंस थे इसके अपने आंसर्स तो लाइक, अ, हमें सोल्यूशंस मिल गए, बट अभी मेरा एक पर्सनल प्रॉब्लम है, यही सारे क्वेश्चंस मुझे क्लाइंट पूछता है एंड इसलिए पूछ रहे हैं वो बिकॉज दे आर, uh, इंक्लाइंड की इंटीरियर के साथ उन्हें काम करना है। तो मैं भी एक बार, अम, जबकि मुझे पता है सारी अपने यूएसपीज पता है, what we provide services I know, still I would like to uh, take the pro versions of the advices as you both are the seniors, like top of the interior. तो आपके एडवाइसेस क्या होंगे, लाइक द सेम क्वेश्चंस। अभी जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था, जस्ट टू, uh, रिकैप लेने के लिए कि डिज़ाइनर के पास, contractor के पास जाए तो इंटीरियर के पास क्यों आना है, इंटीरियर क्या ऐसे अलग प्रोवाइड कर रहा है?
सो यस, <laughs> intrior, uh, see, I see Intrior as, uh, an interior designer and a brand का कॉम्बिनेशन। सो दोनों के बेनिफिट्स आप इमेजिन कर लो कि, uh, आपको एक ट्रस्टवर्दी फीलिंग भी आए। सी मल्टीपल, इसलिए हम लोग we have multiple branches across thing, we have people working in marketing, ताकि you get that feel that you are working with a brand.
brand.
But personalisation को किल नहीं करना का मकसद नहीं है हमारा।
ओके।
जैसे कि, अ, अ, सी जब आप, अ, जब बहुत बड़े लेवल पे काम करते हो ना, then you have to modularize yourself, कि आपको फिर कम कम फिनिशेस रखने पड़ते हैं आपके पास और कम चीज़ें बनानी पड़ती हैं ताकि आप उसको फास्ट बना सकें एंड उसको डिलीवरी डेट भी प्रॉमिस करते हो आप।
okay.
सो समवेयर जो चीज़ मुझे चाहिए वो मिलने से थोड़ी सी रह जाती है, हल्की सी, वो जो वो लोकल interior design आपको दे देता है, लेकिन वही चीज़ मेंटेन करने का ट्राई कर रहे हैं अपन। जैसे कि, अ, कोई भी कैटलॉग ले लो आप, कोई भी दुकान पे चले जाओ, आप जो सनमाइका या जो, अ, वीनियर पसंद कर रहे हो वो आपको देने का हम लोग रखते हैं कैपेसिटी, एंड वही हम आपको अपने फर्नीचर फैक्ट्री में मशीन्स पे बना के दे सकते हैं, जो कि कोई भी बड़ी कंपनी नहीं कर सकती।
ओके, बना के दे सकते हैं।
That is for me is one of the greatest things that we have achieved till now, and we are, I think we are doing good.
Understood. Okay,
लेकिन ये एक बहुत बड़ा यूएसपी लगता है मुझे।
हाँ, what I, uh, wanted to add in this is, unlike other companies, the founders must be engineers or tech people or maybe marketing guy. Here, founders are, I am architect, he's an interior designer, and we have all staff as interior designers and architects. We are which who are qualified, and we have an passion towards design and doing interiors. That is first thing. So that reflects in everything. वो पहली बात है।
true.
दूसरा बात, we scaled step by step, unlike aggregation, पैसा फंडिंग दिया, ऐसा तो कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म।
Secondly, to keep all these three things, यानी कि एक ब्रांड का आपको ब्रांड प्रॉमिस आए, आपको वारंटी प्रॉमिस आए, और आपको मशीन फिनिश मिले और लेबर का भी मिले। The con we don't give out to contractors, we give out to our own labours. They are all employed labours in Intrior. So we have more than 40 labour team in Intrior itself. We have more than 25, um, designers working for Intrior. So such a big team working on design and execution.
Understood.
Now यहाँ कारपेंटर ना और, अ, कोई डिज़ाइनर सब एक कंपनी के लिए काम करते हैं। They have feeling of company के लिए काम करते हैं, and, uh, that makes lot of difference. भले वो साउंड छोटा सा कर रहा हो आपको कि एक आप मिस्त्री से भी पूछेंगे तो भी वो इंटीरियर का मिस्त्री है, वो भले पीओपी वाला है तो भी आपका कारपेंट्री का डाउट आपको क्लियर करने की कोशिश करेगा, या वो आदमी लेके आएगा और वो करवा देगा, बिकॉज सब इंटीरियर के लिए काम कर रहे हैं।
कर सकता है।
So this is one great thing I feel, जो कि ना contractor ने अचीव किया ना interior designer ने, ब्रांड ने तो बिल्कुल भी नहीं किया है, जो कि एग्रीगेटेड प्लेटफॉर्म या ये जो टेक वाले लोग एक साथ आके मिलके बनाते हैं उस तरीके से।
नहीं किया। हम्म, हम्म।
इसमें सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है <laughs> जो मुझे नज़र आती है, ये है कि इसमें ना, अ, जैसे हम लोग मुंबई में करंटली सर्विसेज प्रोवाइड कर पाते हैं, ये वीडियो तो समझ लो कोई दिल्ली से देख रहा हो, कोई चेन्नई से, हैदराबाद से देख रहा हो, maybe you contact us and we are not able to provide you services, क्योंकि हाँ हमको हर एक चीज़ में, अ, नज़रअंदाज नहीं कर सकते उस चीज़ों
हाँ। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। या स्केलेबिलिटी स्लो है। हाँ।
कर सकते हैं।
को।
द पॉइंट इज, जो 25 इंटीरियर डिज़ाइनर्स हैं सबसे मैं मिला हूँ, सबसे मैं बात कर रहा हूँ। कॉन्ट्रैक्टर्स के म-, मैं भाइयों को पहचानता हूँ, उनके गांव मुझे मालूम है, कईयों के गांव में गया हूँ। So it is like, uh, they are family, भले वो 40 लोग हैं। अनलाइक देम जहाँ वो राजू कौन है और विजय कौन है, they don't know anyone.
But ये स्केल करने के लिए कभी आपको इन्हें मतलब प्रॉब्लम लगेगा ऐसा नहीं लग रहा है स्केल होने के लिए? ये जो चीज़ आप यूएसपी के हिसाब से बोल रहे हो।
Um, correct, correct, that is true. मेरा तो ये मानना ही है कि इंटीरियर कैन बी स्केल। देखो हर धंधे का ना एक ही मॉड्यूल हो सकता है।
हम्म हम्म।
इंटीरियर में अगर आपको वैरायटी देना है, it is unlike anything, unlike McDonald's, unlike cars, unlike clothes, you can not scale it to that level ever.
Okay.
आप मेरे को ऐसे ही बता दो, मैं आपको अभी एग्जांपल दे देता हूँ। से आपको अनलिमिटेड पैसे दिए और आपको खर्चा करना है सिर्फ कार पे, से 2-3 करोड़ दे दिए, तो आप कौन सी कार लेना चाहोगे?
हम्म हम्म। जी वैगन, जी वैगन, हाँ, yes.
मर्सिडीज। So you are clear कि मर्सिडीज लोगे, करेक्ट?
यस।
अ, उसी तरीके से मैंने आपको बोला कि, अ, समझो मैंने आपको कुछ 1 लाख भर दिए और मैंने बोला कि आप शूज़ ले लो या जो भी लेडीज़ वेयर है, तो आप कौन सा लोगे?
ओके। शूज़ में अभी let's go with Nike. हाँ।
नाइकी ले लोगे। सो मेकअप का मुझे ब्रांड्स नहीं मालूम है, सो से <laughs> सो लीव मेकअप का।
मुझे भी नहीं मालूम, I am naturally beautiful.
सो इन दोनों में आपने ब्रांड्स बोल दिया, हाँ, उसी तरीके से आपको इंटीरियर करवाना है and you are not in interior, या आप इंटीरियर को नहीं पहचानते या बाकी सब, तो आप इंटीरियर किससे कराओगे?
हाँ। ओके।
कोई एक ब्रांड बोलो।
हम्म।
So people don't know interior का कोई भी ब्रांड।
ब्रांड।
ऐ-, ऐसा नहीं है कि बड़े ब्रांड्स कर नहीं रहे। आपको मालूम है गोदरेज इंटीरियर कर रहा है, but you don't know Godrej interior कर रहा है,
okay. कर रहा है।
एशियन पेंट भी एशियन पेंट्स भी करता है।
बिकॉज हाँ एशियन पेंट्स भी इंटीरियर कर रहा है।
करता है।
यस।
बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स है, एशियन पेंट्स का आईपीओ लोगे तो बहुत अमीर बन जाओगे। It is like very big brands are doing very, uh, interiors, but they are, I would not say good, but they could not achieve that.
Good interiors. Okay.
आप इंडिया छोड़ दो, फॉरेन का ब्रांड में कहीं पे भी बताओ, आपको ग्लासेस के लिए ब्रांड्स है, आईवेज के लिए है, शर्ट्स के लिए है, क्लोथिंग के लिए है, कार के लिए है, ग-, यहाँ तक घर खरीदने के लिए भी ब्रांड्स मिल जाएंगे आपको, जैसे कि आप हीरानंदानी, रुस्तम जी, लेकिन वो इंटीरियर में नहीं मिलेगा because it is not possible in interiors to create brand, because it's not a single product, it is mixture of all the products.
हम्म हम्म। Brand.
And उसके ऊपर तड़का क्या है मालूम है क्या? हर क्लाइंट अलग है। यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, मैंने ये शर्ट बनाया है, आपको चाहिए तो लो, नहीं तो आप दूसरा ले लो।
It is on. यहाँ पर आप वो चीज़ पहले ले रहे हो जो बनी ही नहीं है। आप और मैं साथ में मिलके बनाने वाले हैं और आपके साथ मैं बनाने वाला हूँ, आपका साइकी अलग है, मैं इसके साथ बनाऊंगा, इसका साइकी अलग है।
यस साइकी अलग हो सकता है।
एक ही कलर को वो आप शायद बोलें कि ये फालतू कलर है, डार्क नहीं है, वो बोले सबसे बेस्ट कलर है दुनिया का।
बेस्ट कलर है।
I will have to cater both of you.
Understood.
So this is the reason why the brand is not possible in interior. जो लोग पैसा डाल रहे हैं ये फंडेड कंपनीज को 500 करोड़ 600 करोड़ बड़े बड़े एक्टर्स और क्रिकेटर्स डाल रहे हैं, मुझे तो नहीं लगता उन्होंने रिसर्च किया है।
Okay.
They it is all उसी पैसे से चलता है।
But what they provide is calculated only. मतलब जैसे कहा ना, मॉडुलाइजेशन कर दो आप तो आप एक लिमिटेड चीज़ प्रोवाइड कर सकते हो, बट जो ट्रू पर्सनलाइजेशन है वो मिस आउट हो जाती है,
हम्म हम्म हाँ, वो नहीं हो सकती, करेक्ट है।
हो जाता है।
विच वी डोंट, इसलिए हम इंटीरियर को हम लोग फंडिंग लेकर ये नहीं कर पा रहे हैं।
हाँ हाँ, इसीलिए हम इंटीरियर को वैसे ही रखना चाहते हैं कि एक्चुअल इंटीरियर है, क्योंकि हमें क्लाइंट का सेटिस्फैक्शन इंपॉर्टेंट है।
अंडरस्टूड। इसी हम्म हम्म
आप इनके रिव्यूज़, इसलिए मैं खुल के बोल रहा हूँ ना, रिव्यू एक्चुअल रिव्यूज़ देखो, एक्सपीरियंस सेंटर्स वाले रिव्यूज़ मत देखो इनके।
हम्म हम्म okay.
But it, it is reviews का क्या होता है ना, it is clash of what users expectation was and what he has got.
hmm hmm hmm
Otherwise reviews खराब नहीं होते किसी कंपनीज के।
सही है।
वाई इट इज बैड कि इंटीरियर मैंने सोचा था ये बड़ा ब्रांड है तो बड़े एक्सपेक्टेशंस कर देते हैं।
हाँ बराबर।
Yes.
That is the main problem.
Problem.
If you understand correctly what other companies are providing,
उल, उल्टा what is trying to say is बड़े ब्रांड्स और लिमिटेड होते हैं।
एक्सपेक्टेशंस हाँ
उल्टा आपका contractor आप बोलोगे वैसे काम करेगा, जबकि बड़े ब्रांड को आप बोलोगे it is like once Ford जिसने कार बनाई थी, he used to say I can give you Ford in any colour other than black.
कर सकता है।
वो काली कार ही बनाता था क्योंकि कोई कंपटीशन ही नहीं था।
नहीं था।
तो उस तरीके से ही होता है ब्रांड्स के साथ, they have limited resources only. वो रेड का एक ही शेड देंगे तुमको और वो कस्टमाइजेशन इन 16 कलर्स बोलेंगे, जबकि एशियन पेंट्स या जैसे इंटीरियर के पास आप अगर बैक पेंटेड एक्रेलिक करने आते हो तो हम मोर देन 16,000 कलर्स दे सकते हैं।
हम्म हम्म कलर्स दे सकते हैं। So you are saying Intrior is uh, trying to get into brand plus that personalization का combination, like
16,000 कलर्स किधर है, 16 किधर है।
yes,
Yeah, and that is why
aesthetic, right?
that is what is the goal is.
we are going a bit slow.
Yeah,
Slow.
That is what I'm saying. When we have this base, we'll go to other city as well.
Hmm hmm okay.
But we are trying to grow it organically rather than making an haphazard effort.
But हाँ हाँ
and it has to be also the same, uh, ये the model has to be the same. मतलब पर्सनलाइजेशन फिर भी रहेगा अगर दूसरे सिटीज में जाएंगे तो भी।
रहेगा।
हाँ,
ओके, बट ये पर्सनलाइजेशन अचीव कैसे करता है इंटीरियर? लाइक कुछ प्रोसेस फॉलो करते हैं हम?
ये
See personalization, yes, uh, see, uh, when we talk about personalization, everyone has their own meaning.
hmm hmm
So we follow process, yes, but that is only for internal working, ताकि जो इंटीरियर में गलतियां होती है जनरली या फिर मिस हैपनिंग्स हो सकती हैं वो हमको मालूम है, वो अवॉइड करने के लिए जो भी स्टेप्स हैं वो उसको प्रोसेस ड्रिवन कर दिया।
हम्म ओके
एंड जो क्रिएटिविटी का पार्ट है या और या, या जो चॉइस वाला पार्ट है उसको हमने फ्री रखा है।
रखा अंडरस्टूड।
सो जो
यहाँ पे भी थोड़ा सा Mixes of both the worlds लेने का ट्राई किया है, right?
Yes, that is right. So, uh, once you say कि आपको, uh, पिंक का वो वाला शेड चाहिए तो आपको मिल सकता है, because that is part of your choice.
हाँ, हाँ। Choice.
Rather उसको हमने नहीं किया कि हम इसमें से देते हैं।
हाँ, बट कुछ प्रोसेस बता सकते हो, कैसे समझेगा कि मुझे पिंक चाहिए, आपको कैसे समझेगा कि मुझे पिंक का क्या शेड चाहिए?
सो फॉर नाउ, सो फॉर नाउ लेट्स एक प्रोसेस इमेजिन करते हैं, इंटीरियर करते हैं जब हम लोग साथ में, तब, आ, हम और आप डिस्कस कर रहे होते हैं।
हाँ, हाँ।
सी, ये इमेज, इमेज का ही बात चल रही है, तो इमेज, इस इमेज में ये जो पिंक है ना, इसके साथ ये वाला वुडन अच्छा लग रहा है।
ओके।
वुडन हमको किसी और कैटलॉग में से लेना है, पिंक हमको किसी और शेड कार्ड में से लेना है।
हम्म, हम्म, हम्म। ओके।
नाउ अगर मैं आपको दोनों के सोलह सोलह या बत्तीस बत्तीस या तीस तीस ही चीज़ें देता हूँ तो मुझे वो दोनों एग्जैक्ट मिलेगा ही नहीं कभी।
ओके। नहीं।
So that personalisation should not be missing in interiors, क्योंकि वही तो एक मेन चीज़ है जिसकी वजह से एक interior design करने का मन करता है ना।
okay. और इसीलिए हम जब भी हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होता है तो क्लाइंट से रेफरेंसेस मांगते हैं और नॉट एग्जैक्ट फोटोज मांगते हैं। लाइक हम सारे रेफरेंसेस लेते हैं and then we try to create that, uh, home, like perfect home for client. वही रीज़न।
रेफरेंसेस इसलिए ताकि उनका टेस्ट क्या है वो समझे और टाइम कम से कम हो जाए, not in making but in designing कितना टाइम आप कम कर सकते हो समझने में।
ओके। hmm, hmm, hmm. ओके।
और वो कभी कभार क्या होता है, अरे मैंने वो बोला था, अ, शायद अपना अच्छे से बात नहीं हुआ, इसकी वजह से नहीं हुआ।
हम्म, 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 हम्म।
इसलिए जितना भी लूप होल्स है in communication that are process driven, but जो काम करने के लिए समय लगता है दैट इज नॉट एग्जैक्टली बहुत कम समय हम लोग कोट करते हैं।
okay. understood. हम्म, हम्म, हम्म।
इट इज़ डिसेंट इनफ कि बहुत ऐसा लीनियंटली भी नहीं कर रहे।
डिज़ाइन टाइमलाइन को अपन थोड़ा कम करने के लिए रेफरेंसेस से बिगिन करते हैं, ऐसे बोल रहे हो, राइट? ताकि हमें क्लाइंट को क्या, जैसे सर राइटली सेड, हो सकता है आपको वो कलर पसंद है, मुझे वो कलर ना पसंद आए, तो we ask for references, we share few references, so likings dislikings थोड़ा सा पता चल जाए, right?
Yes, that is right, correct.
See, I'll, uh, just brief interior में हम क्या किया है।
हाँ।
We tried to use best part of tech.
Okay.
We also kept creativity alive by taking good interior designers, training them. We have our training session every, uh, Wednesday, Thursday and Friday at different locations.
Different branches.
So we, uh, train them for, we educate them with new technologies and new hardwares. We take them to different experience centers and tell them how these things can be used or integrated there.
Hmm, hmm.
We have factory with latest German finish machines so that we are not back on the, uh, finishes as well. So we are not very, uh, customary, जैसे कि बाबा आजम के ज़माने से वैसे काम नहीं कर रहे, लेटेस्ट फिनिशेस भी ले-, रख रहे हैं हम, तो उस तरीके से है। अभी आप सोचो ये सारे चीज़ों का एक साथ मिक्स करना है, उसके लिए एक प्रोसेस बनाई हुई है।
Okay.
And best part is client के लिए वो आसान किया है। हमारा खुद का एक ऐप है Intrior, जो प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप कोई भी डाउनलोड कर सकता है।
Hmm, hmm.
डाउनलोड करके रेफरेंस इमेजेस और हमारे काम और वीडियोस देख सकते हैं।
ऊपर से उसमें सीआरएम है, कस्टमर मैनेजमेंट सर्विसेज का एक प्लेटफॉर्म है जिसमें कि हम अप्रूवल्स और डिसअप्रूवल्स लेते हैं। आप देखोगे कि हमारे रिव्यूज़ में, मैं बार बार रिव्यूज़ बोल इसलिए बोल रहा हूँ, एक आध दो ही हमारे कॉम्पिटिटर्स ने डाले हैं या किन्हीं अपने किसी रिलेटिव से डलवाए हैं, नहीं तो कोई भी रिव्यू नहीं। क्योंकि आप जब देखोगे ना, तारीफ कम लोग करते हैं, everyone is satisfied but they don't write about.
हम्म हम्म हम्म।
और हमारा, अ, वैसा ऑर्गेनाइज सेक्टर भी नहीं था कि हम जाके सर रिव्यू दे दो, ऐसा कुछ नहीं है हमारे इसमें, जो कि हमें करना चाहिए।
हाँ हाँ।
बट इस तरीके से क्लाइंट को डिज़ाइन लेटेस्ट मिल गया, क्लाइंट को अप्रूवल ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी और मटेरियल मिल गया, लेटेस्ट इन ट्रेंड मिल गया और लेटेस्ट फिनिश मिल गया मार्केट में जो मशीन से तैयार होके आएगा। हैसल फ्री है, डिज़ाइनर contractor सब अलाइंड है, सब एक कंपनी से काम कर रहे हैं, तो ये हैसल फ्री कर दिया, इसलिए हमें कोई भी नेगेटिव रिव्यू नहीं है।
कमिंग टू दिस, यही क्वेश्चन पे एक नेक्स्ट है, तो where Intrior stands in terms of comparison in estimates, cost ज़्यादा करते हैं, चार्ज क्या कम करते हैं, तो क्यों करते हैं, कैसे करते हैं?
हम्म, सी, uh, इंटीरियर में जैसे अपना बीच में डिस्कशन हुआ था, you can not compare cost with service like interiors.
हाँ हाँ। Okay.
So वैसे कंपेयर कुछ चीज़ें कर सकते हो आप, जैसे स्पेसिफिकेशंस, जैसे सर ने कहा था कि, अ, आप मटेरियल एकदम एप्पल टू एप्पल कंपेयर करो तो थोड़ा बहुत आपको समझ जाएगा, yes it is 50% right और आप उनसे कंपेयर कर सकते हो, but what you are about to get वो वेरिएबल ही रहता है हमेशा, जब तक वो आपने दिया नहीं है किसी को।
हम्म हम्म। ओके।
So in that particular section estimates की जब बात आती है, हमारे पास, अ, 3 से 4 फ्लेवर्स के एस्टिमेट अपन प्रोवाइड करते हैं। दैट फ्लेवर्स टिपिकली मीन्स कि आपका बजट का एक रेंज कम से लेके ज़्यादा कितना भी है तो आपको इंटीरियर में आपका जो पसंदीदा प्रोडक्ट है वो मिल जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं वो जो रेट आपको कोट करते हैं उस बेसिक रेट से भी चालू होने वाले अपने पास एस्टिमेट है।
तो इंटीरियर ऐसे क्या करता है कि वो contractor का भी लेवल मैच कर पा रहा है?
सी, पहला बात तो ये है कि
बिकॉज एथिकली ही सारी चीज़ें होती है, that I know, just to be transparent enough.
हम्म,
नहीं, दैट इज, uh, बेसिकली हमारा खुद का इन हाउस लेबर है, they are on salary, so they are, you don't have contractors profit which is been shared.
True, हाँ।
So interior में अभी यहाँ कैसे interior designer को डिजाइनिंग का प्रॉफिट तो लेना पड़ेगा ना।
हम्म हम्म यस।
For, uh, us to save on that money, we how do we make profit, as simple as that, because कोई भी कंपनी सर्वाइव या स्केल नहीं कर सकती without profit. The basic thing is we order in bulk, we order, uh, हमारे पास आप अगर गोडाउन पे जाओगे तो 200-300 प्लाई पड़े हुए हैं। किसी भी छोटे, दुकान में जितना लैमिनेट या प्लाई होगा उससे ज़्यादा हमारे गोडाउन में है। वैसे ही जब हम फेविकॉल ऑर्डर करते हैं, हम दो पाउच नहीं कर रहे, हम ड्रम्स में कर रहे हैं, हम पंद्रह बीस ड्रम्स एक साथ ले रहे हैं। So we get an different discount all together. O M E का डिफरेंट स्ट्रक्चर ऑफ डिस्काउंट है। So we could get something at fifty rupees calibrated ply जो मार्केट में एट्टी एट्टी फाइव में मिलता है, क्योंकि that goes to distributor, then to retailer, then it goes to interior designer. हम दो चेन को कट कर रहे हैं। सिमिलरली इन लेबर क्या हो रहा है, लेबर काम करवा के contractor प्रॉफिट ले रहा है, कुछ नहीं तो हर साइड की वजह से पच्चीस पचास हज़ार तो ले रहे हैं, बम्बई में आ काम कर रहे हैं तो, तो वो कट कर रहे हैं हम because they are on salary and we are giving them a good salary and keeping them happy.
इसमें आई थिंक एक, एक इंस्टेंस मुझे याद आ रहा है जब, अ, एक क्लाइंट ने कहा था कि मेरा एक फ्रेंड है जो जिसका प्लाईवुड का शॉप है, सो प्लाईवुड मैं उससे लूँगा <laughs> क्योंकि, अ, मुझे उससे बेटर डील मिल रहा है। But, uh, it was hard for us to convince them कि, अ, वो जितने में भी आपको दे रहा है उससे हंड्रेड परसेंट कम में हम प-, प्रोक्योर करते हैं ऑलरेडी, एंड, अ, जो क्वालिटी हम मेंटेन कर रहे हैं हो सकता है वो क्वालिटी उसके पास वो हो भी नहीं, पहला बात तो, और वो दे रहा है आपको नहीं, वो that is a separate issue all together.
नहीं, this is a very good point, क्योंकि इवन दुकानदारों से भी सस्ता हमको आता है, बिकॉज हम बीच का डिस्ट्रीब्यूटर का चेन ही निकाल रहे हैं ना, गोडाउन स्टोरेज का रेंट लगता है, वो कहाँ है, वो हमारे गोडाउन में जा रहा है direct.
सही है, सही है।
So that is the point.
हम्म, हम्म।
And secondly, similarly people tell about hardware, Hafele वाला या मेरे बाजू वाला हार्डवेयर वाला सस्ते में देगा, या हाफले में मेरा एक दोस्त है interior designer वो सस्ते में करवाएगा, which is impossible. We take it from direct Hafele, we take it direct from the company. So it is impossible for anyone to give at that quantity. We always negotiate on quantity. Say hinges लेना है मुझे, कैबिनेट हिंजेस फुल क्रैंक का, समझो एवरेज एक साइड पे पच्चीस पीस लगते हैं। We at any time are doing more than ten to fifteen work. तो कभी भी मेरा वो खपत है, मैं छः महीने का माल ले लूँगा, छः महीने पे बॉक्स के ऊपर वो डिस्काउंट जो दे सकता है ऑन से फाइव थाउजेंड हिंजेस, वो डिस्काउंट कैसे देगा टू ट्वेंटी हिंजेस पे? तो that is not possible for them.
और यहाँ पे भी एक कस्टमाइजेशन जो मैंने ऑब्जर्व किया कि हम Intrior में करते हैं, नॉट जस्ट हम की होलसेल मतलब मैन्युफैक्चरर के पास जाते, we keep a good combination of retailers and everything, क्योंकि कभी भी हो सकता है कि उस साइड पे ये मटेरियल चाहिए, सनमाइका चाहिए,
Correct, correct, correct.
So for that purpose we don't हाँ इंक्रीज द प्राइस ऑल्सो।
तो we have that thing कि हम भाग सकते हैं। हाँ,
इसमें ना एक चीज़ बहुत अच्छी नोट करने वाली है कि for work to not stop, yes we take the same material from retailers as well, कि ताकि, अ, आपका काम कहीं पे नहीं अटके। बट, ऐसा बहुत रेयरली होता है क्योंकि अपना स्टॉक जो कीपिंग है वो हमने और ये बढ़ा दिया है।
बट बहुत छोटी छोटी चीज़ होती है, हैंडल्स हो गए, कुछ अलग ही तरह के स्विच,
हैंडल्स तो फिनिशिंग मटेरियल, सिलेक्शन मटेरियल है
सी
हाँ स्विच बोर्ड्स हो
वो।
सी, अ, इसमें रिंकी एक और बात तुमको समझने लगे, मैंने जितने भी आइटम्स बोले ना वो कोर मटेरियल या लगने वाले चीज़ें जो कि चॉइस मैटर नहीं है।
गए। हाँ हाँ। प्रॉफिटेबल, हाँ।
जैसे कि हिंजेस, मैंने ये नहीं बोला मैं हैंडल मंगा के रखता हूँ पाँच हज़ार, मैंने ये भी नहीं बोला कि मैं लैमिनेट जो फिनिशिंग में लैमिनेट, मैं इनर मंगा के लगता हूँ पाँच हज़ार मैंने बोला, जो कि ऑफ वाइट लैमिनेट है।
अंडरस्टूड, अंडरस्टूड, यस। हम्म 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 हम्म।
आपको अगर ऑफ वाइट लैमिनेट बदलना है इनर और सेम लैमिनेट लेना है तो कॉस्टिंग अलग हो जाएगा।
बढ़ जाती है, ट्रू।
तो मैं इनर ले रहा हूँ जो दुनिया को सात सौ में मिल रहा है, मेरे को साढ़े तीन सौ में आ रहा है, इसलिए I could do that.
हम्म हम्म हम्म।
I have a press machine जो कि उसे प्रेस करेगा, तो इसलिए आई कैन डू दैट, इसलिए उस पर बबल नहीं आएगा। So these are the technology, आदमी का टेक्नोलॉजी का, which is an truly machine technology and software technology, सबका मिलन इंटीरियर है, इसीलिए ये प्लेटफॉर्म है।
To sum up the estimation वाला पार्ट ना, तो हम लोग, ये आपका सवाल का जवाब था कि हम लोग कम कैसे दे रहे हैं, लेकिन we just not stuck with that, that is the basic estimate जो कॉन्ट्रैक्चर के लेवल पे हम मैच करते हैं। बट जैसे जैसे आप एस्टिमेट पे अपग्रेड करते जाते हो, जैसे मैंने कहा तीन से चार अपन एस्टिमेट दे रहे हैं, तो आप लग्जरियस फिनिशेस भी ले सकते हो, but that are pre defined rates that are built in into the estimate. मतलब आपका बजट को केटर करने के लिए एक तो वैरायटी तो है ही है, but we are not manually putting into the rates. जबकि कॉन्ट्रैक्टर्स या लोकल इंटीरियर डिजाइनर्स भी हर क्लाइंट को हर बार अलग रेट भी देते हैं, किसकी जेब कितनी बड़ी है उस हिसाब से मॉडिफाई भी करते हैं rates. That practice also we do not do.
We just have like four sections of estimate. Like first estimate हमारा नो मैटर क्लाइंट का क्या रिक्वायरमेंट है कैसे, हमारा तो चार ऑप्शंस जाता है, which is budget, optimum, premium and luxurious, so that the client can, uh, understand the geometry की कैसे जाना है, कैसे कैलकुलेट करना है, राइट?
इससे मोर ओवर ना क्लाइंट को एक, अ, उनका माइंड भी ब्रॉडन अप हो जाता है। अच्छा ओके, इतना वैरायटी होती है, कुछ क्लाइंट को पता ही नहीं होता है, अरे मेरे को तो चार ही चीज़ें चाहिए, इतनी की मिल सकती है ना मार्केट में, लेकिन एक ही चीज़ आपको बहुत सारे वैरायटी में मिल सकती है। वो एक वार्डरोब आप पच्चीस हज़ार से भी चालू कर सकते हो, वो एक डेढ़ लाख भी जा सकता है एक वार्डरोब का कीमत।
इन शॉर्ट एंट्री और कंपैरिजन में नहीं बैठ रहा है, चारों ऑप्शंस हम दे रहे हैं। Now it's up to the clients thing कि वो उनको कैसे करना
हाँ, मतलब जो ऑप्शंस आप बाहर कंपेयर करने जा रहे हो वो सब ऑप्शंस हैं अपने पास।
है हमारे पास।
Yes.
Okay, understood. Uh, the next question is which is the new game we are starting with zero maintenance. तो ज़ीरो मेंटेनेंस के ही रिगार्डिंग में भी जो बड़ी बड़ी कंपनी मेंटेनेंस दे रही है तो हम उनसे अलग क्या कर रहे हैं, और ज़ीरो मेंटेनेंस में ऐसा कुछ है क्या कि हमारा मेंटेनेंस रिगार्डिंग कुछ काम ही नहीं होगा?
एक्चुअली पूरे इंटीरियर में जितने भी साल थे, आ, हमें मेंटेनेंस वैसे आते तो कम है, लेकिन कैसे बोलते हैं ना, चाँद में दाग दिखता है, चाँद पूरा इतना बड़ा है वो नहीं दिखता है। तो, आ, उससे क्या नेगेटिविटी टीम में भी आती है और कॉन्फिडेंस भी कम होता है। इसीलिए वी डिसाइडेड कि we will do work which is zero maintenance, जिसमें क्लाइंट का कंप्लेन के लिए कोई भी फ़ोन नहीं आना चाहिए, ऐसे ही काम करेंगे। So zero maintenance is not only workmanship, it is about design.
डिज़ाइन ही ऐसा करेंगे कि वो हैंडल, वो, अ, या वो दरवाजे का फालका, वो उसी we study deep on each and every aspect of interiors कि अगर क्लाइंट बोले कि वुडन सीलिंग और, अ, पीओपी अगर कहीं टच कर रहा है और टच करते हुए उसे कैसे ग्रूव क्रैक ना हो, हर चीज़ के ऊपर डिटेल स्टडी करके हमने एक नॉर्म्स निकाले हैं, डिज़ाइन ब्रीफ निकाला है कि ये शटर इतने ही साइज़ का होगा तो ही वो शटर प्रोवाइड होगा, नहीं बड़ा होगा तो ये हिंजेस नहीं लग सकते, दूसरे हिंजेस आएंगे। तो ये सारे डिज़ाइन पर्सपेक्टिव बनाए। उसी तरीके से हमने ज़ीरो मेंटेनेंस में हार्डवेयर के लिस्ट बनाए कि भले वो हाफले हो, हिटीच हो या मोड़ा हो, हर एक के अपने अपने ला-, लैकुनाज है, प्रोज एंड कॉन्स है,
प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, हाँ।
ओके,
तो उनके हिसाब से उन ब्रांड्स में सबसे अच्छे जो हैं वही चीज़ हमने रखे हैं।
अंडरस्टूड।
दूसरे अगर क्लाइंट मांगे तो हम ब्लंटली बोलते हैं नहीं, भले वो कंपनी कितनी भी बड़ी है उसका बेड फिटिंग ख़राब है, उसके बेड फिटिंग का वेट कैपेसिटी इतना ही है क्योंकि वो फॉरेन में वहाँ पे प्लाई नहीं यूज़ करते, वहाँ पे दे हैव बेड फिटनर, वो अलग चीज़ है, वो पीवीसी का चीज़ है, उसके लिए वो, अ, ठीक है, आपके प्लाई के वो उठा नहीं पाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
सिमिलरली वो हम स्ट्रिक्टली नो नो करते हैं ताकि क्लाइंट इज़ अवेयर कि मेंटेनेंस हमें आपको तकलीफ ना हो, क्योंकि कौन पसंद करता है अपने घर में बार बार मिस्त्री आए। हम भले मेंटेनेंस पॉलिसी के अनुसार भेजें, लेकिन वो क्लाइंट कौन पसंद करता है। तो इस तरीके से हमने नया मुहिम किया है। इसके बाद से कोई भी काम में मेंटेनेंस फ्री ही करेंगे।
या फिर कुछ कुछ आई लुक दिस एज कि, uh, see there are lot of moving parts in interior designing और वो हर चीज़ आपके लिए कस्टमाइज हो रही है। सो इसमें ना एक लूप होल जो निकल के आ जाता है कि, uh, ये सब प्री कैलकुलेटेड होता नहीं है। जब आप, uh, uh, मशीन मेड हर चीज़ करते हो कि सब मॉड्यूलराइजेशन कर देते हो, जैसे बहुत बड़ी कंपनीज जो मॉड्यूलराइजेशन करती हैं उनमें फिर उनको मालूम है कि मेरा जो पल्ला है या मेरा शटर है वो ये साइज़ का ही रहेगा, कारकेस के साइजेस फिक्स होते हैं, तो उनके हिंजेस फिर ट्राइड एंड टेस्टेड हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, यानी कि वो हिंजेस इसके लिए टेस्टेड ऑलरेडी, तो वो वारंटी में भी इसको क्लेम कर देते हैं एंड कुछ है तो ओ ई एम का वारंटी उनमें एप्लीकेबल हो जाता है। लेकिन जब कस्टमाइजेशन बहुत ज़्यादा आप एक्सपेक्ट करते हो interior designer से लाइक अस, तो वहाँ पे क्या होता है, मेंटेनेंस वाला जो पार्ट है that is it, it is very crucial now, क्योंकि आपका जगह अलग है, हम आपकी जगह के हिसाब से प्रॉपर कस्टमाइजेशन कर रहे हैं, आपके डिज़ाइन स्टाइल के हिसाब से शटर्स का साइज़ कम ज़्यादा कर रहे हैं। सो उस केस में हमें ही पता है कि अभी कौन सा हिंजेस लगना चाहिए यहाँ पे। आप कहोगे नहीं हेटिची दो, तो हो सकता है मैं मना करूँ आपको, तो आपको ब्लंट लगे। कभी कभार ऐसा होता भी है कि क्लाइंट को हम इंसिस्ट करते नहीं ये मत करो और क्लाइंट कर देते हैं।
और क्लाइंट को लगता है कि पैसे बचाने के लिए कर रहे हैं, ये एक अलग, अ, फीलिंग आती है क्लाइंट को।
हाँ, ऐसा उनको लग जाता है। <laughs> बट
क्लाइंट जब भी ब्रांड नहीं देना है फिर कुछ अलग सजेस्ट करना है, क्लाइंट को लगता है इनका कुछ सेटिंग है।
So that we don't want it. That is why how I look into it के जो मूविंग पार्ट्स है आपके घर में, वो हो सकता है कि जैसे चैनल्स है, अगर आप, अ, स्टैंडर्ड चैनल्स ले रहे हो जो सॉफ्ट क्लोज नहीं होते, टेलीस्कोपिक चैनल्स होते हैं, वो, अ, जो होते हैं वो एम एस के बने होते हैं। तो अगर आप स्टैंडर्ड एस्टिमेट ले रहे हो हमसे और एम एस के आपने लिए हैं तो उसमें क्या है, अगर आप बहुत ज़्यादा पानी डालोगे तो उसको जंग तो लगना ही है। तो जंग की वारंटी तो जो कंपनी मैन्युफैक्चर करती है वही उसका मैनु ये नहीं लेती वारंटी, तो आपको कोई भी interior designer दे ही नहीं सकता। सो उसको मेंटेन कैसे करना है, जैसे मेरे घर पे भी रेगुलर एम एस टेलीस्कोपिक चैनल्स लगे हैं पिछले तेरह सालों से, बट वो हर दिवाली में हम लोग उसको ऑयलिंग करते हैं या मेंटेन करते हैं ताकि वो जाके उसका लाइफ इंक्रीज हो जाता है। सो दिस मेंटेनेंस टिप्स भी हम आपको देंगे ताकि जो मूविंग पार्ट्स है जिसमें मेंटेनेंस लगता है, जैसे गाड़ी आप खरीदते हो, गाड़ी में आपको उसमें इंजन ऑयल डालना ही पड़ता है ना, आप ऐसे ही उसको चला ही नहीं सकते कंटिन्यूस सालों साल, नहीं तो वो एक दो साल में जवाब दे देगी गाड़ी। सो दैट मेंटेनेंस का जो रिक्वायरमेंट है that also we educate to the client. हम उसमें सर्विस एक साल तो देते ही हैं कि एक साल हम आपको मेंटेन जो भी रहेगा वो करके दे सकते हैं, बट, अ, आपको एजुकेशन मिल जाए कि ऐसे इस चीज़ को ऐसे ऐसे मेंटेन करना है तो आपका इंटीरियर सालों साल वैसे ही चल जाएगा।
ऑल्सो intrior में अगर हम uh, मतलब एक सबसे अलग यूएसपी है like we are like one stop solution right Intrior is one stop solution so anything you want to make it clear like why Intrior is one stop solution for all the items.
Correct. See one stop solution जब हम बोलते हैं, वाई ये बोलने की ज़रूरत ही क्यों है पहले तो, क्योंकि कुछ uh, जो प्रोवाइडर्स होते हैं वो एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ काम करते हैं, या कुछ इंटीरियर डिज़ाइनर्स होते हैं जो बोलते हैं हम सिविल नहीं करते, सिविल आप आउटसोर्स कर लो, या मेरे पहचान का है मैं उसको दे देता हूँ आप वो कर लो। तो one stop solution means for me it is like आपको किसी और को फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है कोई किसी भी तरह का इंटीरियर के काम के लिए। Now we are also trying to provide other fittings also जो कि आपको एंड में लगती हैं।